आज हम लोग वाक्यांच के लिए एक शब्द पढ़ने वाले हैं वाक्यांच याने a group of words ठीक है और इन words के बदले हम लोग जब एक शब्द लिख सकते हैं तो उसे वाक्यांच के लिए एक शब्द कहते हैं ठीक है प्रती दिन होने वाला दैनिक सप्ताह में एक बार होने वाला साप्ताहिक महिने में एक बार मासिक वर्ष में एक बार वाशिक जिसे कभी पढ़ा ना हो अपठित साथ पढ़ने वाला सहपाथी गाव में रहने वाला ग्रामीन जिसकी तुलना ना हो सके अतुलनिय जो इश्वर को माने आस्तिक जो इश्वर को ना माने नास्तिक जिसकी सीमा ना हो असीम जो संभव ना हो असंभव जो आदर करने योग्य हो आदरनिय जो दूसरों की निंदा करे निंदक जो दूसरों की प्रशंसा करे प्रशंसक जिसके पास धन ना हो निर्धन जिसका कोई आधार ना हो निराधार जिसमें रस ना हो निरस जिसमें रस हो सरस जो दूर की बात सोचे, दूरदर्शी, उपकार में मानने वाला, कृतग्य, जिसे जीता ना जा सके, अजय, जिसका अंत ना हो, अनंत, जो सब कुछ जानता हो, सर्वग्य, छात्रों के रहने का स्थान, छात्रावास, कीर्तिमान पुरुष, यशस्वी, कम जानने वाला, अल्पग्य, विश्वास करने योग्य, विश्वस्निय, जिसे किसी का डर ना हो, निदर, शहर में रहने वाला, शहरी, सबसे अच्छा, सर्वश्रेष्ट, जो चर्चा का विशेह हो, चर्चित, किसी पद का उमीद्वार, प्रत्याशी, जो सदा सच बोलता हो, सत्यवादी, देखने योग्य, दर्शनिय, जिसका भाग्य खराब हो, दुर्भाग्य, थैंक यू एव्रिवान, अगर आपको वीडियो पसंद आया, तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और सब्सक्राइब कीजिए, बाई